नमस्कार दोस्तों, वेलकम बैक अट व्यपार मंच सबसे पहले हमारी वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और प्रेस करें इस बैल आइकन को दोस्तों अपनी लास्ट वीडियो में हमने डिसकस किये टॉप की चैंजिस जो इंकम टेक्स रिटन फाइल करते समय ध्यान में रखने बहुत ज़रूरी है और आप ही में से हमारे एक फ्रेंड ने हमें बोला है एक वीडियो बनाने के लिए उन चैंजिस इन इंकम टेक्स रिटन फॉर्म्स तो आज की वीडियो को हम लेकर आए हैं चैंजिस इन इंकम टेक्स रिटन फॉर्म्स पॉर अससमेंट इयर 2018 और 2019 पर तो आएए दोस्तों स्टार्ट करते हैं इंकम टेक्स रिटन फॉर्म्स या फिर ITR फॉर्म्स वो प्रेस्क्राइब फॉर्मेट है जिसमें एक टेक्स पेयर को अपनी इंकम, सॉर्स ओफ इंकम, इंकम टेक्स पेड और पेबल के बारे में इंकम टेक्स डेपार्मन को इंफॉर्मिशन देनी होती है हर एक taxpayer की income, source of income या nature of income दूसरे taxpayer से अलग होती है इसलिए सब taxpayer एक form में अपनी information नहीं दे सकते इसी वज़से department ने different different ITR forms बनाए हैं for different class of taxpayers ये ITR forms हर साल notify किये जाते हैं Central Board of Direct Taxes जिसे हम CBDT भी कहते हैं के द्वारा और इसी तरह इस साल भी CBDT ने notify किये हैं new forms for assessment year 2018 and 2019 ये ITR forms उस income की respect में file करने होंगे जो earn की गई है 1st April 2017 से 31 March 2018 तक इन new forms में काफी changes किये गई है कुछ schedules को modify किया गया है, कुछ new schedules add किये गई है इस बार के ITR forms taxpayers से ज़्यादा information की demand कर रहे हैं सीधा मकसद ज़्यादा ज़्यादा transparency लाना last year के मुकाबले इस बार के forms में 25 से भी ज़्यादा changes है आज की वीडियो में हम top 10 changes के बारा में बात करेंगे तो चलिए दोस्तों start करते हैं दोस्तों ITR 1 income tax return का सबसे easy form है ITR 1 file के जाता है एक individual taxpayer के द्वारा जो income earn करता है salary से या pension से एक house property से and other sources of income से एंड उसकी annual taxable income जो है वो 50 लाग से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए इस साल से इस form में आपको आपकी salary का break-up भी देना होगा अभी तक salary का break-up सिर्फ form 16 में होता था ITR 1 में salary का break-up नहीं जाता था एंड second change in ITR 1 है कि आपको अपनी income from house property का भी break-up देना होगा पहले सिर्फ एक figure जाती थी बट इस साल से salary and house property दोनों की detailed calculation ITR 1 में देनी होगी दोस्तो next change आता है दूसरों जो major change है वो है कि ITR 1 form को non-residents के लिए withdraw कर लिया गया है अब non-residents को ITR 2 या ITR 3 में अपनी return भरनी होगी for assessment year 2018 and 2019 दूसरों थर्ड आता है वो taxpayers जो presumptive taxation scheme opt करते हैं under section 44 AD, 44 ADA और 44 AE उन्हें अपने books of accounts maintain करनी की जूरत नहीं होती और उन्हें अपनी income tax return form ITR 4 में file करनी होती है पुराने ITR 4 में सिर्फ 4 financial particulars जाते थे business के total creditors, total debtors, total stock in trade and cash balance बट new ITR 4 form में 14 financial particulars of business fill करने होंगे such as amount of secured and unsecured loans, advances, fixed assets, capital accounts, etc तो अब ITR 4 में additional details देनी होंगी taxpayer को 4th change जो आता है, 4th change है, new ITR 4 form में taxpayer को GSTR number and aggregate turnover जो उसने अपने GSTR return में दिया है वो भरनी होगी, ये additional information इसलिए मांगी गई है ताकि taxpayer different turnover ना show करे GSTR income tax returns में जैसे पहले sales tax में और income tax return में होता था अगर GSTR return and ITR में mention turnover में difference हुआ तो presently scheme opt करने वाले taxpayer को department से notice आ जाएगा explain करने के लिए कि turn over में mismatch क्यों है explain कीजिए 5th change है, 5th change है, individual taxpayer जो अपने income tax return फाइल कर रहे है form ITR 2 और ITR 3 और ITR 4 में उन्हें अपना gender, male, female वगएरा mention करने की ज़ूरत नहीं है अब gender का column इन forms में से remove कर लिया गया है 6th जो change आता है, वो आता है, GST Act के आने के बाद नए ITR forms में कुछ new columns add कर दे गया है जैसे CGST, SGST, IGST and ITGST paid by और refunded to during the financial year 7th जो change आता है, वो है, assessment year 2018-19 में वो individual और HUF जो किसी भी firm में partner है उन्हें अपनी ITR form ITR 3 में file करनी होगी last year partners को ITR 2 में अपनी return file करनी होती थी but अब ITR 2 में ना कर गे, ITR 3 उनको file करना होगा 8th जो change आता है, वो है, नए ITR forms में capital gain exemption के लिए specific column introduce कर दे गए है details of each capital gain exemption under section 54, 54B, 54EC, 54EE, 54F, 54GB and 115G अब से applicable column में report करने होगे इसके साथ साथ एक taxpayer जो ये capital gain exemption अवेल कर रहा है उसे date of transfer of original capital asset भी mention करनी होगी जिसके last year तक जोरूत नहीं थी 9th जो change आ रहा है, वो है, in case of taxpayer जो unquartered share से capital gain arise कर रहे हैं उनको, उन investors के लिए mandatory है कि वो valuation report लें ताकि investor unlisted share से होने वाले capital gain को सही तरीके से report कर सके नए ITR form में taxpayer को actual sale consideration की figure देनी होगी and FMV देना होगा, fair market value as determined by merchant banker और CA वो mention करना होगा जो 10th आता है, 10th है new ITR form, form 2, form 3, form 4, form 5, form 6 and form 7 में non-residents अपना एक foreign bank account के detail फिल कर सकते हैं for the purpose of income tax refund तो दोस्तों आज हमने discuss की top 10 key changes जो ITR forms में आये हैं उम्मीद करते हैं कि आज की वीडियो से आपको love मिलेगा and आपको वीडियो पसंद आई होगी तो इस वीडियो को जादा है जादा like and share करिए और हाँ अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है तो जल्दीज़े subscribe कर देजे Thank you